अस्सलाम वालेकुम friends and welcome to my YouTube channel. आज की वीडियो में हम बात करेंगे मार्केट के बारे में कि मार्केट नेक्स्ट कहाँ मूव कर सकती है, क्या पॉसिबिलिटीज़ बन सकती हैं। और कुछ देर पहले मैंने टेलीग्राम पर आप लोगों के साथ एक जो है वो पुलिंग की थी कि आप लोग मुझे बताएं कि नेक्स्ट जो है वो आप किस कॉइन के बारे में एनालिसिस चाहते हैं कि उसमें क्या पॉसिबिलिटीज़ बनती हैं, कहाँ से हम एंट्री ले सकते हैं, कहाँ से हम एग्जिट कर सकते हैं और कौन से ऐसे पॉइंट्स हैं कि जो हमें ज़्यादा प्रॉफिट जो है वो दे सकते हैं और कौन से ऐसे लेवल हैं कि जिन पर हमें जो है वो वेट करना चाहिए एंट्री लेने के लिए। तो सारे आपके साथ एक्सप्लेन करूँगा। यहाँ हम पांच टोकन्स की बात करेंगे जिनके बारे में जो है वो नेक्स्ट मूवमेंट क्या हो सकती है उनका उनके बारे में यहाँ बताऊँगा। शिब टोकन के बारे में बताऊँगा, bitcoin के बारे में, उसके बाद हम बात करेंगे बाइनांस टोकन के बारे में, मैटिक के बारे में और डॉट टोकन के बारे में, ठीक है, पोलका डॉट जो है। तो इन सभी डॉट का अगर आप प्रेडिक्शन देखना चाहते हैं कि अब ये क्या कर सकते हैं नेक्स्ट कुछ दिनों में, तो आप इस वीडियो को कंप्लीट देखिएगा। अगर आपको वीडियो पसंद है तो इसे लाइक करके दूसरों के साथ शेयर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। जब सब्सक्राइब करेंगे तो साथ में बेल आएगी, बेल आइकन पर क्लिक करके ऑल नोटिफिकेशन दबा दीजिएगा ताकि इस तरह की इन्फॉर्मेटिव वीडियो जो है आपको सबसे पहले मिलती रहें। और अगर आपने टेलीग्राम पर हमें फॉलो नहीं किया, जहां आपको फ्री में क्रिप्टो के सिग्नल्स मिलते हैं जिनको फॉलो करते हुए आप प्रॉफिट गेन कर सकते हैं, तो उससे भी लाजमी ज्वाइन कीजिएगा, वहां से आप अच्छा वाला प्रॉफिट जो गेन कर सकते हैं। तो यहाँ हम बात करते हैं शिबा टोकन के बारे में, शिबा इनु टोकन के बारे में कि ये जो है वो नेक्स्ट फ्यूचर में अब क्या करने वाला है और इसके टेक्निकल लेवल्स कौन कौन से हैं जहां हमें अच्छी वाली एंट्री जो है लेने को मिलती है। और यहाँ मैं याद करवाना मुनासिब समझूंगा कि यहाँ हमने जब ये टोकन आपके साथ शेयर किया था तो आप लोगों को मैंने बोला था कि आप इसको जो है वो टेन टेन डॉलर का जा कर ले लें हॉट बिट से, ठीक है। तो हॉट बिट से जिन्होंने इनको टेन टेन डॉलर का लिया था उन्होंने फाइव फाइव हंड्रेड डॉलर जो है इसमें से अर्न किए हैं। यस, फाइव फाइव हंड्रेड डॉलर जो है इसमें से अर्न किए हैं क्योंकि ये बहुत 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 ज़्यादा पंप हुआ था। तो यहाँ एक बात जो है वो इनकी वेबसाइट पर मैं इसलिए आप लोगों को लेकर आया हूँ कि क्योंकि बहुत से लोग जो है ट्विटर पर इनको फॉलो करते हैं, बट कुछ लोग जो हैं वो इनके फेक अकाउंट्स को फॉलो कर रहे होते हैं। यहाँ मैं मुनासिब समझूंगा कि आप जो है वो ट्विटर के अकाउंट पर जब आओ, इनकी प्रोफाइल जो है शिब टोकन के नाम से और इनको टिक बॉक्स जो है वो मिला हुआ है, ठीक है। इनको जो ट्विटर की तरफ से वेरिफिकेशन बैच है वो मिला हुआ है, तो ये इनका ऑफिशियल ट्विटर अकाउंट है शिबा इनू का, ठीक है। तो यहाँ आप देख सकते हैं कि इनकी जो कल लिसनिंग हुई है वो यागर के ऊपर कि जहाँ जाकर भी आप इसको जो है वो ट्रेड कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ स्टॉर्म गेन के ऊपर भी जो है वो ये लिस्ट हो चुका है, यहाँ भी आप जाकर ट्रेडिंग कर सकते हैं। उसके बाद इन्होंने अपने जो इनके इकोसिस्टम में एक टोकन है लीश, इसके बारे में इन्होंने बताया है कि Leash is the sister of Shib coin, ठीक है। तो यहाँ आप देख सकते हैं इनकी वेबसाइट पर भी अगर आप आएँ तो इनके शिब कॉइन के जो इकोसिस्टम है उसमें शिब कॉइन अवेलेबल है। उसके बाद लीश है और बॉन्ड टोकन है जो कि अभी आने वाला है, जिसका इन्होंने नाम रखा है कि Doge Doge coin killer coin ये होगा। तो ये इनकी अपडेट है। तो यहाँ हम अगर टेक्निकल लेवल्स की बात करें, लेकिन टेक्निकल लेवल्स की तरफ जाने से पहले मैं आप लोगों के कुछ डाउट्स के जो लोग कहते हैं कि शिब कॉइन जो है वो वन डॉलर तक जा सकता है, शिब कॉइन जो है वो टेन सेंट तक जा सकता है, यानी कि ज़ीरो पॉइंट वन डॉलर तक या ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो वन डॉलर तक जा सकता है। तो यहाँ मैं उनको एक बात क्लियर करना चाहूँगा। यहाँ आपको डेस्कटॉप नज़र आ रहा होगा स्क्रीन पर क्रिएट सर्कुलेटिंग सप्लाई जो है वो इसकी आप देख सकते हैं three hundred ninety four thousand billion जो है वो इसकी सर्कुलेटिंग सप्लाई है।
मैक्सिमम सप्लाई की बात की जाए तो वो है ही नहीं, अनलिमिटेड सप्लाई है इसका मतलब। उसके बाद टोटल सप्लाई जो है वो इसकी वन क्वाड्रिलियन है, ठीक है। तो अब अगर इसकी टोटल सप्लाई को लेकर बात की जाए कि टोटल सप्लाई इसकी वन क्वाड्रिलियन है, तो अगर इसको वन डॉलर तक आना हो तो इसको कितना मार्केट कैप जो है वो अचीव करना होगा। तो अगर हम बात करें bitcoin के बारे में तो bitcoin की जो मैक्सिमम सप्लाई है वो 21 मिलियन है, ठीक है, 21 मिलियन उसकी टोटल सप्लाई है। तो उससे कई गुना ज़्यादा इसको मार्केट कैप बनाना होगा, ठीक है, ट्रिलियंस नहीं उससे भी ज़्यादा हंड्रेड ट्रिलियंस के ऊपर जो है इसको मार्केट कैप बनाना होगा, फिर जो है ये bitcoin से ज़्यादा मार्केट कैप अचीव कर पाएगी और फिर इसकी वैल्यू जो है वो हम देख सकते हैं कि ये 0.01 डॉलर की हो सकती है। जो लोग इस पर अपनी राय दे रहे हैं कि ये 0.01 डॉलर या वन डॉलर तक जाएगा, तो ऐसा इसको अचीव करने के लिए बहुत ज़्यादा मार्केट कैप जो है वो अचीव करना होगा। bitcoin से भी ज़्यादा इसको इन्वेस्टर्स चाहिए होंगे, इथीरियम से ज़्यादा इसको इन्वेस्टर्स चाहिए होंगे, फिर ये जो है वो इतना ज़्यादा ऊपर आ सकता है। वरना ये जो इसके अभी लेवल्स मैं आपको बताने वाला हूँ ये इन्हीं के दरमियान घूम सकता है। बट अगर आप इसको लॉन्गेस्ट टर्म के लिए देखना चाहें तो फिर हो सकता है कि आज से कोई 10, 15, 20 साल बाद जो है वो ये आपको 0.01 डॉलर तक देखने को मिले। तो यहाँ अगर हम इसके चार्ट को देखें और इसके नेक्स्ट लेवल और इसकी एंट्री का अगर मैं बताऊँ तो यहाँ आप देख सकते हैं कि मार्केट अभी जो है वो ये टोकन जो है वो सेवेंटी सेवन थाउजेंड पर घूम रहा है, ठीक है। यहाँ इसकी मार्केट जो है वो चल रही है। तो यहाँ अगर मैं आपको बोलूँ तो आप वेट करें एंट्री लेने के लिए, ठीक है। और यहाँ जो है वो आप पार्शियल बाइंग जो है वो इसकी इस लेवल पर कर सकते हैं सिक्सटी एट थाउजेंड के लेवल पर अगर ये नीचे आता है, ठीक है, पार्शियल बाइंग कर सकते हैं। अगर मार्केट यहाँ से भी नीचे गिरती है तो आप जो है वो नेक्स्ट एंट्री ले सकते हैं फिफ्टी फोर थाउजेंड के लेवल पर। फिफ्टी फोर थाउजेंड से इसको रिजेक्शन मिल सकती है, ये सपोर्ट स्ट्रॉन्ग है। तो उसके बाद जो है अगर इसको रिजेक्शन मिलती है तो ये दोबारा से सिक्सटी एट थाउजेंड का लेवल जो है वो टेस्ट करेगा और अगर उसको जो है वो ये ब्रेक कर देता है तो ये अगेन इसकी सपोर्ट बन जाएगी। सपोर्ट बनने के बाद अगर ये इसको रीटेस्ट करता है और अगेन ऊपर चला जाता है, इसको रिजेक्शन हो जाती है सपोर्ट से, तो इसकी जो नेक्स्ट रेजिस्टेंस होगी जिसको इसने फेस करना है वो वन ज़ीरो फोर थाउजेंड पर होगी, ठीक है। वन ज़ीरो फोर थाउजेंड पर अगर इसको रिजेक्शन मिलती है तो ये अगेन नीचे आ सकता है। तो मैं आप लोगों को रिकमेंड करूँगा कि जब ये इस लेवल पर आए वन ज़ीरो फोर थाउजेंड के लेवल पर, तो आप यहाँ अपना फिफ्टी परसेंट का प्रॉफिट जो है वो शिबा इनु कॉइन में से बुक कर सकते हैं। और अगर ये इसको ब्रेक कर कर ऊपर चला जाता है और अगेन इसको रीटेस्ट करने आता है तो आप जो है वो इसमें मज़ीद बाइंग जो है वो करने का सोच सकते हैं। और जब ये रीटेस्ट करके वापस जा रहा होगा तो उसमें आप जब एंट्री पकड़ें और आप जो है वो अच्छा वाला प्रॉफिट जो है इसमें से गेन कर सकते हैं, क्योंकि इसका नेक्स्ट जो टारगेट होगा वो ये एरिया होगा, ये यहाँ से जो है वो इस एरिया को टच कर सकता है जो कि वन हंड्रेड एटी वन थाउजेंड का है। तो ये था शिबा इनू की प्रेडिक्शन कि आप इसको जो है वो इस तरह देख सकते हैं। इसके ये लेवल्स हैं, अगर आप इसमें एंट्री लेना चाहते हैं सिक्सटी एट थाउजेंड लेवल के टच होने का वेट कर सकते हैं और उसके बाद फिफ्टी फोर थाउजेंड के लेवल का वेट कर सकते हैं और उसके बाद अगर आप प्रॉफिट बुक करना चाहें तो आप वन ज़ीरो फोर थाउजेंड के लेवल पर कर सकते हैं। अब बात कर लेते हैं BTC कॉइन की, bitcoin की यानी कि बात कर लें तो यहाँ बहुत से बातें जो है वो हो रही हैं इसके डेथ क्रॉस को लेकर कि इसका ये अब डेथ क्रॉस आ रहा है तो मार्केट जो है वो बहुत नीचे आ सकती है। तो मैं यहाँ आपको थोड़ा सा पास्ट की हिस्ट्री बता दूँ ताकि आप लोग जो हैं वो एक जो इसकी सोच कर बैठे हुए हैं कि ये पता नहीं क्या हो जाएगा, मार्केट कितना नीचे आ जाएगी और क्या क्या पॉसिबिलिटीज़ बन सकती हैं, सारी आपको बता देता हूँ। ज़्यादा दूर नहीं जाते, यहाँ हम इसकी गोल्डन क्रॉस से बात स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ देख सकते हैं 25 अप्रैल और 24 अप्रैल 2019 में इसका एक गोल्डन क्रॉस हुआ था। तब मार्केट जो है वो इस लेवल से इस लेवल तक गई थी, ठीक है। उसके बाद ये जो है मार्केट थोड़ी सी नीचे आई है, इधर तक आई है, तो यहाँ इसका डेथ क्रॉस हुआ है। डेथ क्रॉस का ड्यूरेशन में अगर मैं बात करूँ तो डेथ क्रॉस में ये नीचे भी आया है और अगेन ऊपर भी गया है, ठीक है। उसके बाद जो है मार्केट नीचे आई है, डेथ क्रॉस होने के बाद ऑलमोस्ट मार्केट जो है वो इतना नीचे आई है। उसके बाद अगेन जो है वो इसका एक गोल्डन क्रॉस हुआ है, ठीक है, सॉरी, तो गोल्डन क्रॉस हुआ है। तो यहाँ आप देख सकते हैं कि मार्केट जो है वो यहाँ से जब गोल्डन क्रॉस हुआ है तो गोल्डन क्रॉस होते ही मार्केट गिर गई है। यहाँ देखें आप इस लेवल पर गोल्डन क्रॉस होने के बावजूद जो है वो मार्केट गिर गई है। और उसके बाद आप देख सकते हो कि अगेन डेथ क्रॉस हुआ है। डेथ क्रॉस होने के बाद, अगर डेथ क्रॉस होने के बाद की बात की जाए तो मार्केट जो है वो इतना ज़्यादा इसमें फ़र्क नहीं आया, बल्कि मार्केट ऊपर ही गई है, ठीक है। और उसके बाद अगेन गोल्डन क्रॉस हुआ है। गोल्डन क्रॉस होने के बाद आप देख सकते हैं एक बुल रन स्टार्ट हुआ और मार्केट ने जो है वो काफ़ी ज़्यादा हमें पॉजिटिविटी दिखाई और काफ़ी ज़्यादा प्रॉफिट जो है वो लोगों ने गेन भी किया। कुछ लेवल्स हैं जिनको अपने माइंड में रखना है, वो ये है कि 29,000 का लेवल जो है वो एक बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट सपोर्ट है कि जिसको अगर ये ब्रेक कर कर नीचे आ जाता है तो ये बीरिश मूड में जा सकता है, और अगर 41,000 का लेवल ये क्रॉस करके ऊपर चला जाता है तो हम अगेन इसको बुलिश देख सकते हैं कि ये अगेन बुल रन जो है उसका स्टार्ट हो चुका है। बट इन दो लेवल्स के दरमियान अगर मार्केट घूम रही है तो हम इसको जो है वो न्यूट्रल बोलेंगे और बोलेंगे कि मार्केट जो है वो कुछ अरसा इधर ही गुजारेगी। और मार्केट जो है वो अगर इसी तरह रहती है तो मैं कह सकता हूँ कि कुछ इस तरह ये घूमेगी इधर कुछ अरसा, हो सकता है वन मंथ टू मंथ घूमे और उसके बाद जो है हम इसको अगेन जो है वो बुलिश इसको देख सकते हैं, कुछ इस तरह मार्केट जो है वो करते हुए हमें दिखा सकती है। काफ़ी पॉजिटिव न्यूज़ है क्रिप्टो को लेकर, काफ़ी social media stars, businessman, institutes जो हैं वो इसमें इन्वॉल्व हो चुके हैं।
अगर हम बात की करें हिस्ट्री की तो हिस्ट्री में जो है वो bitcoin को बहुत ज़्यादा टाइम लगता था रिकवरी में, बट अगर हम कंपेयर करें पिछली इसकी हिस्ट्री से तो उस वक्त जो है वो इतने ज़्यादा लोग इसमें इन्वॉल्व नहीं थे, सेलिब्रिटीज़ इसमें इन्वॉल्व नहीं थी जो कि इसको सपोर्ट करें। अब तो कंट्रीज़ भी जो हैं वो क्रिप्टो को सपोर्ट कर रही हैं और लीगल टेंडर में जो है वो शामिल कर रहे हैं। तो यहाँ हमें जो है काफ़ी अच्छा जो है वो इसमें रिस्पॉन्स देखने को मिलेगा और मैं कंसिडर कर सकता हूँ कि ये आने वाले एक महीने में ही ये जो है वो वापस बुल रन में शामिल हो जाएगा। क्योंकि अभी अगर इसकी मैं मेन ट्रेंड लाइन की बात करूँ तो ट्रेंड लाइन को ही ये अभी तक फॉलो कर रहा है और उसी को जो है वो ये रीटेस्ट कर रहा है। तो अगर ये अगेन इसको टेस्ट करता है, इसको ब्रेक नहीं करता, तो हम इसको जो है अगेन बुलिश जो है वो यहाँ से देख सकते हैं। अब नेक्स्ट टोकन की बात करें तो मैटिक टोकन है जिसको हमारे सबसे ज़्यादा जो है वो वोट किया आप लोगों ने और उसका एनालिसिस देखना चाहते हैं तो मैटिक की हम बात कर लें तो मैटिक का आप यहाँ देख सकते हैं कि काफ़ी ज़्यादा इसने जो है वो पॉजिटिविटी दिखाई है और एकदम जो है वो ये काफ़ी ज़्यादा बुलिश हुआ है, ठीक है। यहाँ मैं जो है वो अगर बात करूँ तो इस पॉइंट से दिसंबर 2020 से ये स्टार्ट हुआ है, इस लेवल तक ये आया है, ठीक है। उसके बाद इसने कुछ अरसा जो है वो इस पॉइंट पर स्टे किया है, ठीक है। इन लेवल्स के दरमियान जो है 0.26 और 0.44 पर काफ़ी दरमियान काफ़ी अरसा जो है वो इन लेवल्स के दरमियान इसका स्टे रहा है। उसके बाद जो है वो इसको ब्रेक करते हुए ऊपर गया है और ये एक जोन मैंने यहाँ बनाया हुआ है, ठीक है, आपके सामने आपको नज़र भी आ रहा होगा। तो इस जोन के अंदर भी जो है वो ये काफ़ी देर सस्टेन रहा है, रुका रहा है और उसके बाद जो है वो अगेन ये बुलिश हुआ है और ऊपर गया है। अब जो है अगर मैं बोलूँ तो ये इसकी टेस्टिंग हो रही है, यहाँ से इसने रीटेस्ट किया है मार्केट को और अगेन जो है वो इस जोन को ये टच करके ऊपर गया हुआ है। तो अगर हम देखें तो इसकी एक जो है वो रेजिस्टेंस 1.72 पर है कि अगर ये इसको ब्रेक करता है तो ये अपना ऑल टाइम हाई जो है वो उसको टेस्ट कर सकता है अगेन। अगर इसको ब्रेक नहीं करता तो इसकी ये ट्रेंड लाइन है जो कि मैंने यहाँ ड्रा किया, इसको ब्रेक करना होगा। ब्रेक करने के बाद ये अगेन जब अपने उसी ओल्ड जोन में शामिल हो जाएगा। अगर इसी जोन को ये अगेन ब्रेक करता है तो इसकी जो है वो नेक्स्ट सपोर्ट जो बनेगी वो 0.44 बन सकती है। बट अगर हम इसकी न्यूज़ की बात करें तो मैटिक की जो है वो हमें आने वाले कुछ दिनों में न्यूज़ भी देखने को मिल रही है, जैसे इन टोकन के साथ जो है वो कुछ तो इंटीग्रेशन इसकी होनी है, ठीक है, इसके वाट्स आने वाले हैं, ठीक है। तो ये देख सकते हैं कि इस अगर हम न्यूज़ को फंडामेंटली इसको अगर हम देखें तो ये कॉइन काफ़ी बुलिश है और आने वाले वक्त में हमें यही देखने को मिलेगा कि ये अगेन जो है वो अपना एक ऑल टाइम हाई जो है वो बना सकता है। उसके बाद हम डॉट कॉइन की जो है अगर बात करें पोल्का डॉट की, तो इसका जो है वो कुछ इस तरह के लेवल्स हैं और यहाँ आप देख सकते हैं कि ये अपने उस जोन में वापस जाना चाहता है। यहाँ से मैंने एक जोन जो है वो इसका ड्रा किया, यहाँ जो है वो मार्केट काफ़ी देर जो है वो स्टे करके रखी है इसने।
तो यहाँ आप देख सकते हैं कि ये जब जब अपने जोन को टेस्ट करता है और इसमें एंटर होने की कोशिश करता है तो यहाँ से इसको रिजेक्शन मिल रही है और ये अपनी उसी सपोर्ट पर वापस आ जाता है जो जो कि यहाँ 19.1 पर यहाँ इसकी सपोर्ट है, जो कि इसको ये टेस्ट करता है और अगेन जो है वो वापस चला जाता है। अगर ये इसको ब्रेक करता है तो यहाँ इसको जो है वो नेक्स्ट जो देखने को मिलेगी सपोर्ट वो ये ट्रेंड लाइन है, ठीक है। ट्रेंड लाइन को इसको ब्रेक करना होगा। अगर इसको रीटेस्ट करता है और वापस चला जाता है तो हम जब इसको अगेन देख सकते हैं कि ये अपनी इस जोन को टेस्ट करेगा। जोन में अगर इसकी एंट्री हो जाती है तो जोन को अगर ये ब्रेक करता है, इस जोन से बाहर निकलता है तो हम जो है इसका एक नया ऑल टाइम हाई भी देख सकते हैं। काफ़ी अच्छी न्यूज़ भी इसको इनके बारे में है, तो हम देख सकते हैं अगर इसकी बाइंग आप करना चाहते हैं तो इसका वेट कर सकते हैं आप 19 डॉलर तक आने का, और अगर आप पार्शियल बाइंग करना चाहें तो हैं तो पार्शियल बाइंग आप यहीं से कर सकते हैं जहां मार्केट है। और अगेन अगर कहीं मार्केट आ जाती है 19 डॉलर पर तो यहाँ आप अगेन जब इसमें कुछ एंट्रीज ले सकते हैं। और अगर ये लेवल ब्रेक कर देता है तो आपको जो है वो नेक्स्ट इसका जो देखने को मिलेगा कि यहाँ इसकी पॉसिबिलिटी बनती है तो वो कुछ ये लेवल है। यहाँ अगर मार्केट आपको देखने को मिलेगी 14 डॉलर पर तो आप जो है वो इसमें अगेन एंट्री ले सकते हैं। और टारगेट जो है वो आप ये सेट कर सकते हैं, ये जोन आपको बताया है 26 तक ये जो है वो आ सकता है। अगेन 26 पर आप जो है वो 25% 30% प्रॉफिट अपना बुक कर सकते हैं और वेट कर सकते हैं अगर ये रिजेक्शन मिलती है इसको। अगर ये इसको ब्रेक कर देता है तो आप जो है वो इसकी रीटेस्टिंग पर अगेन एंट्रीज ले सकते हैं, क्योंकि इसका नेक्स्ट टारगेट जो होने वाला है वो 40 डॉलर हो सकता है। उसके बाद हमारे पास फिफ्थ कॉइन जो है वो बी एन बी कॉइन है। यहाँ आप देख सकते हैं कि हमारी जो है वो सबसे ज़्यादा वोटिंग जो है वो बी एन बी कॉइन में आई थी, ठीक है। तो फिफ्थ कॉइन हमारा बी एन बी कॉइन है कि इसके नेक्स्ट मूवमेंट जो है वो क्या बन सकती है और किस तरफ जो है वो ये टोकन ये कॉइन जो है वो जा सकता है, जो कि बाइनांस एक्सचेंज का कॉइन है। तो यहाँ इस, इसके बारे में मैंने आपको काफ़ी सिग्नल्स भी दिए हैं और काफ़ी अच्छा वाला प्रॉफिट भी जो है वो आपने गेन किया है। तो यहाँ इसकी सपोर्ट और रेजिस्टेंस लेवल जो है मैंने यहाँ ड्रॉ किए हैं ताकि आप लोगों को जो है वो ईजी रहे इसको अंडरस्टैंड करना। तो अगर आप इसको देखें तो अब भी जो है वो अपनी इस सपोर्ट को ये रीटेस्ट करके वापस गया है, जो कि इसकी 325 की थी, ठीक है। और उसके बाद जो है वो अगेन थोड़ी सी इसमें बुलिशनेस हमें देखने को मिली है कि आज इसमें जो है वो एक बुलिश कैंडल जो है वो बन रही है, ठीक है। यानी कि इसको जो है वो यहाँ से रिजेक्शन हुई है। अगर ये इसी तरह इसको ऊपर चला जाता है तो इसकी जो है वो नेक्स्ट लेवल जो होता है रीटेस्ट करने के लिए नेक्स्ट जो इसकी रेजिस्टेंस होगी वो 430 बन सकती है, ठीक है। 430 का लेवल जो आप देख सकते हैं, अगर ये इसको ब्रेक कर देता है इस सपोर्ट लेवल को 350 के लेवल को, तो नेक्स्ट इसका जो नेक्स्ट सपोर्ट होगी वो होगी 359 पर, ठीक है, 395 पर। तो ये इसको देख सकता है, अगर ये इसको रीटेस्ट करता है और इसको रिजेक्शन मिलती है तो अगेन जो है ये 350 को रीटेस्ट करेगा, ऊपर जा सकता है। अगर आप इसमें एंट्री लेना चाहते हैं तो एंट्री लेने के लिए आपको जो है वो ये यहाँ से आप पार्शल बाइंग इसकी अभी कर सकते हैं। अगर आप इसको वन बी एन बी परचेज़ करना चाहते हैं तो यहाँ इस लेवल पर आप जो है वो हाफ बी एन बी परचेज़ कर सकते हैं। अगर ये मार्केट यहीं से ऊपर की तरफ मूव करती है तो आप प्रॉफिट में आ जाएंगे, वरना अगर मार्केट अगेन यहाँ से नीचे आती है तो इस ट्रेंड लाइन को ब्रेक कर देती है, जो कि ट्रेंड लाइन मैंने ड्रॉ की हुई है और ऑलमोस्ट मार्केट उसी तरफ जा रही है। तो अगर इसको ब्रेक करता है तो ब्रेक करने के बाद बिट ये जो बी एन बी कॉइन है ये नीचे आएगा और ये अपना ये जो है लेवल थ्री टू हंड्रेड नाइन्टी फाइव वाला जो है लेवल ये रीटेस्ट करेगा और इस रीटेस्टिंग पर आप जो है वो इसकी अगेन एंट्री ले सकते हैं और यहाँ जो है वो आप जो रिमेनिंग हाफ कॉइन है वो आप यहाँ से परचेज़ कर सकते हैं, क्योंकि इस लेवल पर आकर इसको काफ़ी बार जो है वो रिजेक्शन हुई है और होप्स हो कि इस बार भी इसको रिजेक्शन होगी। तो अगर आप प्रॉफिट बुक करना चाहते हैं तो 430 के लेवल पर आप प्रॉफिट बुक कर सकते हैं, बट मैं आपको रिकमेंड करूँगा कि अगर आप इसको लॉन्ग टर्म के लिए देखेंगे तो आपको ज़्यादा जो है वो प्रॉफिट देखने को मिलेगा। और यहाँ अगर इसकी न्यूज़ की बात करें बी एन बी टोकन के बारे में तो यहाँ आप देख सकते हैं 24 जून 2021 को N F T market place जो है वो लॉन्च होने वाला है। तो हम देख सकते हैं कि ये अब अपना जो है वो अगर देखा जाए फंडामेंटली तो काफ़ी उम्मीद है कि ये फोर्टी फोर हंड्रेड थर्टी का लेवल जो है वो रीटेस्ट करने जाएगा और इसको ब्रेक करने की कोशिश करेगा। तो उम्मीद करता हूँ कि आपको आज की वीडियो पसंद आई होगी। सारे एनालिसिस आपके सामने रखे हैं, सारी एंट्रीज आपको बता दी हैं। इन लेवल्स को देखते हुए आप एंट्रीज ले सकते हैं और अपना प्रॉफिट जो है वो बुक भी कर सकते हैं इन्हीं एंट्रीज़ को देखते हुए। और फ्यूचर में भी अगर आपको ये लेवल्स देखने को मिलेंगे तो आप इन्हीं लेवल्स को कंसिडर कर सकते हैं एंट्रीज़ लेने के लिए और प्रॉफिट गेन करने के लिए। वीडियो पसंद आई तो लाइक कीजिएगा, दूसरे के साथ शेयर कीजिएगा, टेलीग्राम पर लाजमी फॉलो कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, अपना ख्याल रखिएगा, अपने घर वालों का ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।